आज मैं चल रही हूँ रोटी को ताज़ा करने के लिए तो ये हमारी रोटी रात की बची हुई है। तो मैं इसको सोच रही हूँ ताज़ी और नाश्ते में कैसे यूज़ कर सकती हूँ। तो ये हमने रोटी को हटा दिया और प्लेट में सादा पानी डालूँगी इसमें। जो हमारा ये पीने वाला पानी होता है तो ये पानी डाल दिया मैंने एक गिलास भर के। और इसमें अब जाएगा ये स्वाद अनुसार नमक। तो एक चम्मच भर के इसमें मैं नमक डालूँगी। और इसको मिला देना अच्छी तरीके से है, परफेक्ट इसको चला करके थोड़ा बढ़िया मिक्स हो जाएगा नमक। तो ये देखिए हमारा पूरा मिक्स हो रहा है नमक अच्छी तरीके से। चम्मच की मदद से मैं हिला डुला दे रही हूँ। तो ये परफेक्ट हमारा मैच हो गया है नमक। और आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए दोबारा मैं दिखा रही हूँ, फिर ये मैच हो चुका है। बिल्कुल ही परफेक्ट मैच हुआ है। तो ये हमें पूरा मैच करना है पानी के अंदर। तो ये हमारा मैच चुका है, दूसरा ये प्रोसेस। तो रोटी को मैं इसको मैं भिगाती हूँ इसमें। इसी पानी में डिप करना है रोटी को। मुझे दो तीन बार अलट पलट करना है पानी को, पानी में। और अब मैं चल रही हूँ गैस की तरफ़। तो ये मैं दोबारा फिर इसको पलट के रख दिया है और मैं गैस की तरफ़ चल रही हूँ। गैस में थोड़ा सा ऑयल डाल रखा है तो मुझे थोड़ा कम दिख रहा है तो मैं थोड़ा सा और डाल रही हूँ दो चार बूंद। तो लगभग हमारा दो चम्मच के लगभग तो ये हो चुका है फ्राईदान में ये तेल। तो ये तेल हमारा गर्म होने तक मैं फ़ौरन चल रही हूँ। ये रोटी जो डिप करके रखी थी ना, फ़ौरन रोटी इसमें रख दूँगी। तो ये हिला डुला करके ये देखिए परफेक्ट अभी एक तरफ़ से हो जाएगी। तो इस प्रकार से मुझको दूसरी तरफ़ भी हिला डुला करके पलट देना है। तो मैं चल रही हूँ, एक तरफ़ तो हमारी ये हो चुकी है, दूसरी तरफ़ पलटने के लिए। तो ये देखना कितनी परफेक्ट लगेगी देखने में भी और खाने में तो इससे भी लाजवाब लगेगी। ताज़ी से भी यही नहीं आप कहोगे ये ताज़ी रोटी है या ये बासी रोटी है। बिल्कुल परफेक्ट ताज़ी रोटी ये तैयार हो जाती है ऐसा करने से। तो हमारी ये रोटी ताज़ी परफेक्ट हो चुकी है फ्राई। तो ये रोटी को मैं निकाल लेती हूँ, उसी प्रकार से मुझको दूसरी भी रोटी बनानी है। तो ये हमारी रोटी अलट पलट करते हुए हो चुकी है। तो ये मैं देखिए कितनी सॉफ्ट मुलायम हुई है। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ, इसी प्रकार से मुझको और भी बनानी है दूसरी, या फिर आपको दिखाती हूँ सारी रोटियों को जो मेरी थी बनी हुई, दिखाई थी मैंने आपको बची हुई रोटी। तो ये रही हमारी, इसी प्रकार से मुझे दूसरी भी बनानी और ये मैंने चाय बनाई है। तो मैं आज सुबह में ये नाश्ता बना रही हूँ बिना पैसे का। तो ये मैं सोच रही हूँ आज बाहर का क्या मंगाऊँ और क्या बनाऊँ झंझट को, तो मैं रोटी ही ताज़ी कर लेती हूँ। तो ये सुबह की हमारी चाय बन रही है।
तो चाय हमारी परफेक्ट पक चुकी है, मैं इसको छान के आपको दिखाऊँगी और नाश्ता हमारा पूरा परफेक्ट रोटी वाला तैयार हो चुका है। और थोड़ा मैंने अचार रख दिया है घर का बना हुआ, नींबू का ये अचार है। तो आप इसी प्रकार से बनाएँ, खाएँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो आने के लिए सब्सक्राइब करें और मैं आपका भी इंतज़ार करूँगी।